नमस्कार मैं हूँ प्रशान्द कटारे और आज बात दिली की भावी मुख्यमंत्री आतिशी मारलेना की पित्रपक्ष में शपत ग्रहन की तरसल पित्रपक्ष की शुरुआत 17 सितंबर से ऊचुकी है भारती जोतिश कर्मकान की माने तो पित्रपक्ष में कोई भी शुबकारे नहीं किये जाते हैं दिली की जनता के मन में बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि क्या नई मुख्यमंत्री आतिशी मारलेना पित्रपक्ष में 21 नवंबर को शपत लेंगी या फिर दिली में 12 से 15 दिन और अर्विन केजरिवाल ही सीम पद पर बने रहेंगे लोगों के मन में सालों से ये धारना चली आ रही है कि शिरादे या पित्रपक्ष के दौरान कोई शुबकारे नहीं किये जाते ऐसे में अगर राष्टपती के तरफ से दिली के मुख्यमंत्री के तौर पर आतिशी का शपत ग्रहन की मन्सूरी मिलती है तो क्या शपत ग्रहन का कारिक्रम पित्रपक्ष में होगा ये वाकिए बड़ा सवाल है अब जोतिशाचारी क्या कहते हैं ये आपको बता देते हैं जोतिशाचारी के माने तो पित्रपक्ष में कोई भी नया और शुबकाम नहीं करना चाहिए ये पित्रों के पूजन और ध्यान का समय है हिंदू संसकारों के मताबिक आतिशी को शपत नहीं लेनी चाहिए पहली बार सीम की शपत ले रही हैं तो इसका कोई वजूद ही नहीं होगा अगर अपना वजूद वो बनाना चाहती है तो शपत ना लें ये कहना है जोतिशा चाहरे का अगर डमी सीम बनना चाहती है तो फिर तो कोई फर्क नहीं पड़ता हमाद्मी पार्टी के लिए ये उल्टा भी पड़ सकता है मजबूरी में किया गया सौदा है लहाजा इसका कोई फर्क नहीं होगा दिल्ली के चुनाव के लिए भी ये ठीक नहीं ये कहते हैं जोतिशा चाहरे हलाकि आतिशी की शपत को लेकर जोतिशा अलग अलग जो जोतिशा चाहरे हैं उनकी राय भी अलग-अलग है पंडित अनिल कातियायन पहले भी देश के राजियों में सरकार और बनने और सीटों की संख्या के बारे में भविश्माणी कर चुके हैं जो काफी सटीक रहा है लेकिन देश के जाने माने जोते शाचारे आचारे विक्रमादित कात्यायन के बातें बातों से सहमत नहीं है वे कहते हैं कि पितर पक्ष को लेकर लोगों के मन में घलत धारना बन गई है कि कोई शुब कारे नहीं कर सकते ऐसा नहीं है हलक याचारे विक्रमादेते कहते हैं आपके पितर आपकी तरक्की से आखिर क्यों नाराज होंगे अगर आतिशी शपत लेती हैं तो उसमें कोई रोक नहीं है लेकिन शपत का मूर्थ शुब होना चाहिए आतिशी किस घड़ी और किस बेला में शपत लेती हैं ये इस पर नि परज़ित मानते हैं तो कुछ का मानना है कि आप शुब कारे कर सकते हैं हलाकि जादातर लोगों के मन में धरना बनी हुई है कि पितर पक्ष या शुरादि पक्ष के दौरान लोग ना तो बच्चों को नया कपड़ा खरीद कर पहना सकते हैं और ना ही नया वाहन या फिर ना ही अन्य तरह के कारे कर सकते हैं और ऐसे में अगर जहां अगर आतिशी वाकई आतिशी मार लेना पितर पक्ष में ही शपत ग्रहन करती हैं तो यह वाकई देखना होगा कि इसका नतीजा क्या होता है लेकिन अभी दो दिन ने कि इस तारीक को चुकि उनका शपत ग्रहन क space है उनके लिए ये उन्हें जरूर सोचना होगा कि तीन चार महीने सकारात्म कूलचा के साथ वो काम करें या तमाम जो प्रेशर रहेगा चुकि प्रेशर एक ही रहेगा आपके पास नया काम है यानि की चार महीने में जो आपको कर दिखाना है कोशिश आप की होगी की चार महीने में आप क्या कर दिखाते हैं लेकिन आतिशी पहले ही एक अलग लाइन ले चुकी हैं वो कह चुकी है मैं किवल कुरसी पर बैठूंगी जबकि मुख्यमंत्री तो अर्विंद केजरी वाल ही हैं तो एक लाइन ये भी कही जा रही है एक जो तबका है वो ये भी कह रहा है कि आतिशी मार लेना केवल हाने की कोशिश जरूर की जा रहे है तो ऐसे में ये मान लीजे आप कि जो अर्विंद केजरी वाल करेंगे वही आतिशी मार लेना करेंगी यानि अर्विंद केजरी वाल कहेंगे कि पितर पक्ष में शपत लेनी है तो पितर पक्ष में आतिशी मार लेना शपत लेंगी झाल झाल